मैं प्रोफेसर हरिहृदय Awasthi आप सभी का Awasthi's Ayurveda Anatomy Yoga and Spirituality channel पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। मैं रचना शारीर एनाटमी आज पढ़ाना चाह रहा हूँ और आज का टॉपिक है surface marking of the heart. तो surface marking of the heart, surface projection जो है हार्ट का हम चेस्ट पर करने जा रहे हैं। तो उससे पहले हम थोड़ा सा आपको सामान्य ज्ञान बता दें कि ये बीचों बीच में जो ये एक बोन है इसको जो है कहते हैं चेस्ट बोन या जो है स्टर्नम। तो स्टर्नम के तीन पार्ट होते हैं। तो ये है मैन्यूब्रियम, तो जहाँ पे ये बॉडी से लगता है तो वो स्टर्नल एंगल कहलाता है। ये जस्ट बिलो जुगुलर नॉच से यहाँ फाइव सेंटीमीटर के लगभग दूरी पर होता है। तो यहाँ पे सेकंड रिब का कॉस्टल कार्टिलेज लगता है दोनों साइड में, तो ये काउंटिंग में यहाँ पर आसानी होती है। और नीचे यहाँ पर जो है देखिए, तो जहाँ पे ये सेवेंथ रिब है उसके जस्ट नीचे से जो है ये जिफिस्टर्नल जॉइंट है, तो ये जिफिस्टर्नम बॉडी और जिफिस्टर्नम जो है ए, ए, जुड़ा रहता है। तो ये तीसरा पार्ट हुआ जिफिस्टर्नल पार्ट। तो इस तरीके से ये तीन पार्ट हैं और इसमें बीचों बीच से एक जो है प्लेन ड्रा होता है जिसे मीडियन प्लेन भी या मिड स्टर्नल प्लेन भी कहते हैं। और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये मार्जिन ऑफ the sternum है, तो ये राइट मार्जिन है, ये लेफ्ट मार्जिन है। अब जो है रिब की काउंटिंग की बात है, तो देखिए मैंने बताया मैन्यूब्रियम के ऊपर यहाँ पे ये फर्स्ट रिब है और जो जहाँ पे ये स्टर्नल एंगल है जो five centimetre below to the jugular notch है, वहाँ सेकंड रिब है, फिर ये थर्ड है, फिर फोर्थ है। और उसके बीच में आप जैसे ये फील करें तो क्लेविकल सबसे ऊपर कॉलर बोन है, उसके नीचे आप दबाएं तो जो है ये थोड़ा सा स्पेस इधर आएंगे तो सेकंड रिब होती है जो हार्ड फील होगी, और फर्स्ट के जो है उसके जस्ट नीचे होती है और उसके बीच में कोई स्पेस नहीं होता। फर्स्ट और क्लेविकल के बीच में कोई स्पेस नहीं होता और सेकंड और, और क्लेविकल के बीच के स्पेस को माना जाता है फर्स्ट इंटरकॉस्टल स्पेस, और सेकंड और थर्ड के बीच में माना जाता है जो है second intercostal space, third fourth के बीच में थर्ड, और फोर्थ और फिफ्थ के बीच में जो है फोर्थ, और फिफ्थ और सिक्स्थ के बीच में फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस। तो इस तरीके से इंटरकॉस्टल स्पेस को नीचे तक गिनते चले जाते हैं। तो और जो इंटरकॉस्टल स्पेस में इंटरकॉस्टल मसल्स होती है, तो आप अगर इसे दबा के देखेंगे तो बोन जहाँ पे रिब होगी और कॉस्टल कार्टिलेज होगी वहाँ पे दबेगा नहीं, हार्ड फीलिंग होगी। और उससे जस्ट ऊपर और नीचे चलेंगे तो वहाँ पे दब जाएगा क्योंकि वहाँ मसल्स हैं, तो वहाँ तो दोनों का मैं आपको डिफरेंस समझ में आएगा। तो इस तरीके से हम जो है जो रिब और इंटरकॉस्टल स्पेस को पहचान सकते हैं। अब हम सरफेस प्रोजेक्शन की तरफ जब चल रहे हैं तो हार्ट के सरफेस मार्किंग बताने के लिए हमको फाइव पॉइंट्स लेने होते हैं। तो जो नॉर्मली हार्ट है वो वन थर्ड जो है राइट साइड में है और टू थर्ड लेफ्ट साइड में है। तो पहला पॉइंट हम लेते हैं, यहाँ पर ये फर्स्ट पॉइंट है। फर्स्ट पॉइंट है one point three centimetre on the Lower border of the second rib. तो यहाँ से स्टर्नल मार्जिन से कहाँ से ले रहे हैं? स्टर्नल मार्जिन, इस जगह से 1.3 सेंटीमीटर चले और सेकंड रिब पर आए और उसका भी लोअर बॉर्डर। तो ये फर्स्ट पॉइंट बना। अब इसके बाद जो है हम सेकंड पॉइंट लेंगे, वो थर्ड रिब के कॉस्टल कार्टिलेज के ऊपर और उसके भी अपर बॉर्डर पे, और स्टर्नल मार्जिन से कितना? 0.8 सेंटीमीटर। ये सेकंड पॉइंट है। इन दोनों पॉइंट को जब हम मिला देते हैं तो वो upper border of the heart बनता है। तो अब इसके बाद हम जो है तीसरा पॉइंट लेते हैं, तो जो वो जो है फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में, फोर्थ और फिफ्थ रिब के बीच में 3.8 centimetre from the median plane, median plane से 3.8 सेंटीमीटर पे मोर सबसे ज़्यादा जो वहाँ पे कॉन्वेक्सिटी रहती है। कॉन्वेक्सिटी देखिए आप जो है राइट साइड में और लेफ्ट साइड में कॉन्केविटी है। तो ये जो है लिया एक पॉइंट, और जो उसके बाद जो है हमने फोर्थ पॉइंट लिया है वो लिया है सिक्स्थ कॉस्टल कार्टिलेज पे के लोअर बॉर्डर पे, लोअर बॉर्डर पे 2 centimetre from the sternal margin, sternal margin यहाँ से 2 सेंटीमीटर लेंगे तो ये जो है हमारा फोर्थ पॉइंट हुआ। तो इन तीनों पॉइंट को ऐसे कॉन्वेक्सिटी के साथ ऐसे मिला देंगे तब ये जो है right border of the heart बन जाता है। तो right border of the heart हमने आपको बताया। अब हम यहाँ से चलते हैं नीचे की तरफ और एक दूसरा पॉइंट लेते हैं जो फिफ्थ पॉइंट है, वो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में just below the nipple, nipple से नीचे जो है फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में 9 centimetre from the median plane. ये जो मीडियन प्लेन है यहाँ से 9 से या मिड स्टर्नल लाइन है उससे 9 सेंटीमीटर चलेंगे तो ये होता है apex, apex of the heart भी इसको बोलते हैं। तो ये फिफ्थ पॉइंट वहाँ पर लिया, तो फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में इनको देखिए ऐसे करके इसके नीचे डायफ्राम होता है, तो ये इस तरीके से लाइन लगभग स्ट्रेट होती है लेकिन थोड़ी सी हल्की हल्की कर्व्ड है, देख लीजिए किस तरीके से है। तो ये जो है lower border of the heart बना, और ये फिफ्थ पॉइंट और जो फर्स्ट पॉइंट है इसको ऐसे मिलाएंगे तो ये देखिए कॉन्वेक्सिटी लेफ्ट साइड में और कॉन्केविटी राइट साइड में थोड़ा सा कर्व्ड लाइन है, तो ये जो है लेफ्ट बॉर्डर बन रहा है। तो ये जो है चीज़ें मैंने बताई। यहाँ पे ये फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस में जो है लेफ्ट निपल है, उसके नीचे भी फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है, तो इस फिफ्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे एपेक्स होती है। तो इस तरीके से हमने चारों बॉर्डर उसके बता दिए और हार्ट की लिमिट्स बता दी, सरफेस मार्किंग बता दी। अब हम जो है ये जो एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव है उसकी सरफेस मार्किंग बताएंगे। तो थर्ड जो कॉस्टल कार्टिलेज है उसका जो है स्टर्नम के पास जो पॉइंट है वहाँ पे एक पॉइंट लेंगे, और सिक्स्थ का जो कॉस्टल कार्टिलेज है तो ये लिया इधर लेफ्ट साइड का और इस साइड में लिया राइट साइड का। तो राइट साइड के पे जो है यहाँ पे एक पॉइंट लिया, इन दोनों पॉइंटों को इस तरीके से सीधे मिला दिया, तो ये एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव की जो है सरफेस मार्किंग हुई। तो इस तरीके से मैंने आज जो है आपको surface marking of the heart को समझाया। और इसका फ़ायदा यही है कि आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि हार्ट का इलाज हो गया है, आपने किसी मरीज़ का सुना होगा, अपने पड़ोसी का सुना होगा, अपने रिश्तेदार का सुना होगा कि जो जो कार्डियोलॉजिस्ट हैं, हृदय विशेषज्ञ हैं, तो उन्होंने कहा कि हार्ट बढ़ा हुआ है, तो वो कैसे जानते हैं? तो एक्सरे करते हैं और उसमें जो है इस तरह इस लिमिट्स को आप नॉर्मल से अगर बढ़ा हुआ है तो वो बढ़ा हुआ मानते हैं। तो इस तरीके से आप उसको पहचान सकते हैं। तो सरफेस मार्किंग या अंग रेखांकन का यही फ़ायदा है कि आप उससे जानते हैं कि वो ऑर्गन जो है सामान्य अवस्था में है या जो है उससे कम हो गया है या जो है उससे बड़ा हो गया है, जैसे लीवर का जैसे होता है। तो अलग अलग अंगों की जो है सरफेस मार्किंग होती है। हार्ट की सरफेस मार्किंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आज मैंने डिस्क्राइब की। अगर ये आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों में, जूनियर सीनियर में और अपने जो दूसरे महाविद्यालय के विद्यार्थियों हैं, अध्यापक हैं, उनके साथ शेयर करें, जिससे कि ये निःशुल्क ज्ञान, निस्वार्थ ज्ञान सभी तक पहुँचे। तो और सबका साथ, सबका विकास, सबको निःशुल्क ज्ञान, ये जो हमारा उद्देश्य है उसकी पूर्ति हो सके। तो चैनल जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो है बेल आइकन को दबाएं और जो है लाइक करें। तो इसी के साथ मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहूँगा जो आपने इतना समय दिया और पढ़ा। Thank you, thank you all.